Hi guys, welcome to creating wealth. तो एक बार देख लेते हैं कि LIC का चार्ट पैटर्न जो है कैसा बना हुआ है और आपको किस तरीके की जो है परफॉर्मेंस ये स्टॉक आने वाले टाइम में जो है दिखा सकता है। ये आप जो देख रहे हैं, ये जितनी भी कैंडल्स जो बनी हुई हैं सब एक एक दिन की कैंडल्स जो हैं बनी हुई हैं। ज़्यादा डेटा अभी इसका है नहीं है क्योंकि अभी रिसेंटली जो है ये लॉन्च हुआ है और ऐसे समय पे लॉन्च हुआ है जिस समय पे वैसी जो है परेशानियाँ बनी हुई हैं मार्केट के अंदर। सत्रह की इस समय पे जो है, इस समय पे इसकी जो है आरएसआई बोल रही है, बहुत ही वेरी बेयरिश रेंज में जो है ये चल रहा है, ओवर सोल्ड हो चुका है जिस तरीके से जो है ये पोजीशन पे इस समय पे खड़ा हुआ है। नौ सौ रुपये के आसपास जो है ये स्टॉक लॉन्च हुआ और उसके बाद में देख सकते हैं ये रुका ही नहीं है उस लेवल पे काफ़ी समय तक। तो यहाँ पे इसने जो एरिया जो बनाया था थोड़ा बहुत समय पे जहाँ पे ये रुका है वो रुका है आठ सौ से साढ़े आठ सौ रुपये के बीच में। यहाँ पे थोड़ा बहुत इसने जो है समय निकाला था और उसके बाद में तो देखेंगे तो इसके अंदर एक तरफा जो है आप देखेंगे बिकवाली आपको देखने को मिलेगी, हावी हुई है। इतने एरिया के अंदर आपको ग्रीन कैंडल सबसे कम मिलेंगी, सबसे ज़्यादा जो कैंडल्स मिलती हुई दिख रही हैं वो है रेड कैंडल। और इसने यहाँ पे कहीं ना कहीं कोशिश की थी दोबारा से अपने ट्रेंड को चेंज करने की। यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसने जो है ये ट्रेंड को चेंज करने की कोशिश की है, लेकिन कहीं भी कोई भी ट्रेंड जो है इसका चेंज नहीं हो पाया। आप देख सकते हैं ये वाली जो कैंडल बनाई थी, ये जो कैंडल बनाई थी, रिवर्सल हैमर जो है बनाए हैं यहाँ पे, लेकिन वो किसी भी काम के नहीं रहे। और दोबारा से देख सकते हैं ये अपने जो है नीचे के ट्रेंड में ही चलता चला जा रहा है, डाउन ट्रेंड में जो है ये चलता चला जा रहा है। एक चीज़ लेकिन आप यहाँ पे बिल्कुल याद रखें, क्योंकि स्टॉक एक अच्छा खासा फॉल हो चुका है और इस वाले लेवल पे बहुत स्टॉक, मतलब जो स्टॉक्स हैं जैसे एच डी एफ सी की बात करूँ, LIC की बात करूँ, जो लाइफ इंश्योरेंस से जुड़े हुई जो कंपनीज हैं उनके भी रेट, उनके भी भाव करीब छः सौ, साढ़े छः सौ, पाँच सौ रुपये के आसपास ही जो है चल रहे हैं। पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से ये स्टॉक जो है अब फॉल ज़्यादा ना हो। सौ पचास, पचास रुपये के आसपास का मुझे लगता है कि फॉल पॉसिबल है कि पचास रुपये मतलब छः सौ पच्चीस या छः सौ साठ रुपये के आसपास जो है ये स्टॉक आपको छः सौ पच्चीस या छः सौ रुपये के आसपास जो है ये स्टॉक फॉल होता हुआ देखिए वहाँ तक मुझे नहीं लगता कि उसके नीचे जो है ये स्टॉक फॉल होना चाहिए। तो कोई अगर इसमें अगर पैसा लगाना चाहता है तो यहाँ से अब इसके अंदर शुरुआत की जा सकती है धीरे धीरे करके। अब यह अगर ये स्टॉक जब अपसाइड में आएगा तो आप जो है इसमें अपना चेक पैसा बना सकते हैं, क्योंकि फॉल ऑलरेडी इसके अंदर आ चुका है। तो अब ये ना सोचें कि ये यहाँ से जो है तीन सौ का हो जाएगा या चार सौ का हो जाएगा, वो नहीं होने जाने वाला है। लेकिन ये इतना ज़रूर है कि यहाँ से इसके अंदर एक अपसाइड की जो है गुंजाइश ज़रूर है और वो कहीं ना कहीं अब रिटेन करेगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप मौका देख के और इस पे जो है आप चौका लगा सकते हैं। Thank you for watching this video.